बेश के पांच राजों में चल रहे विधानसभाचुनाओं के अंतिम चरण में आज तिलंगाना में विधानसभाचुनाओं के लिए वोटिंग करवाई गई तिलंगाना की 119 विदान सबा सीटों पर गुरुवार सुभह 7 बजे से वोटिंग कराई गई जो शाम 5 बिज तक चली चुनाव आयों के मताबिक तुपह 3 बजे तक 51.9 प्रतिशत मत जान हुआ है तिलंगाना के आदिलाबाद में वोट देने आये दो बुजर्ग 78 वर्षी टोकला गंगमा और 65 वर्षी राजन्ना की मौत हो गई वोटिंग के दौरान लाइन में खड़ी टोकला गंगमा को हार्ट अटेक आया वहीं लाइन में खड़ी राजन्ना चक्कर आने के वज़े से गिर गए अस्पताल ले जाते वक्त रास्ते में उनकी मौत हो गई वहीं पोलिंग बूत में मीडिया से बात करने के वज़े से बी आरेस नेता की बेटी कवीता के खिलाफ शिकायत करवाई गई मतदान के दोरान तीन से चार जगे कॉंग्रेस से बी आरेस और बी जेपी के कारेता ता भिड़ गए कुछ जगों पर लाठी चार्ज भी हुआ गुज़ात के हमदाबाद के खेड़ा जिले में आरुवधिक दवाईयों की बिक्री का मामला सामने आया है जिस पर सरकार से लेकर विपक्ष ने अपनी अपनी प्रतिक्रें दी है सर्दियों के मौसम में आयर्वधिक दवाई के नाम पर अन्य राज्यों से लाकर अलकोहल और मेथलिन जैसी जहनिले कॉंटेंट वाली सीरप धड़ले से भिक रही है जिससे खेड़ा में मौत का मामला सामने आया है इस मामले फूड एंड ड्रक्स कमिशनर एच जी कोशिया ठोस कारवाही की बात कही है गुजरात के स्वास्थ मंत्री रिशिकेश पतेल ने खेड़ा की नशिली आर्वेदिक सीरप मामले सरकार का पक्ष पेश किया आपना त्या आप रकार नो कुईपण आसव बनावानी फूड अने कोस्मेटिक एक्ट हेठाल उइने आपने परवान गी आपी नथी अने जे आपी यती अने पन आपने रद करीले छे परणते क्यांक बार्थी लावी और आनू वेचान थाहेलू होई उँ मालूम पड़े चे अने समगर बाबत एप पोलिस तपा से ठल चे नशली सिरब की गुजरात में बिक्री मामले कॉंग्रस के निता मनीश दोशी आमादे पार्टी अध्यक्ष इसुदान गड़वी और बोटाज के विधायक उमेश मकवाना ने भी सरकार पर निशाना साधा है अवा असामाई कत्तों उपर कणक मां कणक फगला पड़े तोज गुजरात मां नसाना वेपलाव उपर रोक लगा छे और युवा दन्या अपरें बचावी सक्षों नसानी सिर्फ मां तेरे पांच लोकों ना मृत्य उधया छे अजू पन वदारे मने लागे छे आकड़ों वधी शक्येम एवी शक्यता हो छे डूखनी वाती छे कि आ नसानी सिर्फो जे आयुर्वेदिक ना नामे वेंचाई रही छे जो एनी तडिया सुधी तो तपास नहीं करवा मावे कि अटली जग्या वेंचाती उसे क्या थी आवे छे कौन आने करे छे कौन लाइसंस आपे छे क्या थी मिक्स थाई छे छुबज बेकारजी बरिवतरी तंत्रा छे आसा राखिये लोकोने पर मारी मिननती छे के स्वयम्भू आपने वे जागवू परसे स्वयम्भू आपनी आपने ध्यान राखवी परसे बाग आस सरकार बेफां थाई गेईश मांदिया मुख्यमंत्री स्रीने में एक मांगने गरी छे लेकिक के गुजरात ना दरेक जिल्लाओं मा आवा अरुवेदिक सिरपो अलग अलग पान ना गलाओं मा उपर मरी रिया छे अलग अलग प्रविजन्स टोरों मा मरी रिया छे अने आनी उपर कोईपन प्रकानू अंक करोड़ रुपे के खर्च के बावजूद लाखों लोगों को कॉर्परेशन द्वारा दूशित पानी पिलाया जा रहा है दूशित पानी की आपूर्टी गुज्राथ की स्मार्ट सिटी वडुद्रा शहर में बार बार होती है लाखों लोग बिमार पढ़ जाते हैं लेकिन दूशित पानी के शुदी करण का कोई ठोस नवारन नहीं हो पाता है त्वाली से पहले 6-7 लाख लोगों को कॉर्परेशन द्वारा दूशित पानी की आपूर्टी की गई और सेंपल लेने के बाद बना रिपोर्ट के पानी को पीने लायक खोशित कर दिया गया था जीप की भी पानी का रंग बदला हुआ नजर आया इस मुद्दे वडूद्रा महानगर पालिका की नेयर पिकी सूनी से पूछे जाने पर उन्होंने इस मुद्दे को पुराना बताया जबकि हकीकत यह है कि अभी भी यहां पीला पानी आ रहा है दरसल मैसागर्नदी से पानी ले गया और पानी सामानिय होने की बात भी कही गई लेकिन जब बाल्टी में भरकर पानी देखा गया तो वो दुशित ही देख रहा था विपक्षनेता अमीरावत ने इस मुद्दे कोर्पोरेशन पर सवाल उठाए हैं बेजिकली दिवाली के एक पीक पहले से वरोदरा शहर में पीले कलर का पानी डिस्टुबिट हो रहा है हमने वहाँ पर सोर्स पे जाके देखा मैसा कर नदी का पानी पूरा पॉलिट हो चुका था उसके बाद नेक्स जे कॉर्परेशन में रिपोर्ट दिया कि पानी में थ यहीं से कोई केमिकल पॉलिटेंट है तो पॉलिटेंट की वज़े से पानी गंदा आ रहा है इसलिए हमने जो जीपी सीबी के रिपोर्ट है उसको भी चैलेंज किया है अनफॉर्चुनेटली दिवाली के बाद फिर से जब हम लोगों ने नगर जनों ने बताना शुरू कि कि पानी अभी भी पीला रहा है हमने फिर से महिसागन नदी में देखा था नदी का पानी अभी यलो इश कलर का है और बिकॉज हमारे वहां कोई वाटर ट्रीटमेंट प्लांट दोड़का के सीवा तो है नहीं तो फाजल पूर्द राइका वगेर ऐसे तो पीला पानी ही ड लेना चाहिए क्योंकि एक तो हमारे पास डबलू टीपी नहीं है सेकेंडली कोर्परेशन के पास कोई और नेटिव सोर्स भी नहीं है कि जहां से 6-7 लाग नागरी कि यहां से पानी पीते हैं उनको और कौन से स्त्रोथ से पानी देंगे और को यह दूसरा स्त्रोथ भी नह रहे हैं अगर विदिन अवीक डिकलार नहीं होता है कि डबलू टीपी सारे प्रेंच वल पे बनेगा तो आइटिंक फिर हमें आंदोलन करना पड़ेगा क्योंकि यह तो लोगों की बेजिक नेसेसिटी है कि साफ पानी लोगों को देना चाहिए और कॉर्परेशन की बेजि चुरू करवाई थी लेकिन उसके बाद भी पानी दूशित ही आ रहा है तरसल दूशित पानी की जड़ महिसागर नदी में है जहां कुछ कंपनियों द्वारा रिवर्स बोरिंग किये गए हैं यहां कंपनियों द्वारा प्रदूशित पानी बिना फिल्टरेशन के जाता है ऐसे में सेंट्रल गवर्मेंट एजनसी के पास महिसागर नदी के पानी के सेंपल लेकर टेस्टिंग कराने चाहिए तब ही असली हकीकत उजाकर हो पाएगी वड़ुद्रा के अंगड़ और संद्रोट में भी लाल पानी की आपूरती होती है ऐसे में महिसागर हीम द्वारा आगें की गईृज्रात के वुर्द्राश्चेहर में एस उजी द्वार द्वारा कूविदान फलिया में डुपलिकेट और बनाने की जानकारी में पर च्षपे एस नियर में अस्तेमाल म संब्ी और संद्वरेंगिया गया सिंच्फेर होती हूं उप जैसे ब्रैंदिड ओयल को डुप्लिकेट बनाकर तयार किया जा रहा था इस मामले ऐसोजी द्वारा दो संदिग्द आरोपियों को गरिफतार किया गया है डुप्लिकेट ओयल बनाने के इस रैकेट में कौन-कौन शामिल है उसकी जाच ऐसोजी पुलिस कर रही है इस गुजरात के हम्दाबाद जिल्ले के खेड़ा में आरवजिक सीदब पीने से हुई मित्यों मामले जाच शुरू की गई अगरी चालू कर वागोज चालू छे अतरवी न जे प्राथिमिक माहिती आपकों बढ़ी चे इन अपर थी इस पी पहफाप रव्ती पर लेज कर वागोज पर थी प्राथिमिक माहिती मारी पास चे जोग एक आयोमेदिक दभा चे आनि एक इशोर है पनाम न न इंड़िक जे विजान प्रफदाबता है, हैंने में पोते के 50-55 लोगों ने दवा आपी है, हैंने ये दवा बेसिकली कफ सिरफ के टॉनिक जेवुचे, हावी लगे लिगे.